अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज डेट दस छः दो हज़ार इक्कीस, क्लास है हमारी सिक्स सिक्स सब्जेक्ट जो है हमारा वो है जनरल इंग्लिश। जनरल इंग्लिश से हमारा जो टॉपिक है वो है Where do all the teachers go. Sub topic जो है हमारा वो है Exercise work. आप सब जानते हैं कि हमने ये topic Where do all the teachers go जो है ये हमने पढ़ा हुआ है अच्छे तरीके से। तो आज इसका हम टॉपिक जो है Exercise work है जो पेज नंबर 84 पर है। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी नोटबुक निकालेंगे और हम शुरू करेंगे आज का Exercise work Where do all the teachers go से जो हमने लिया हुआ है। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, तो सभी स्टूडेंट्स अपनी बुक निकालेंगे, तो हम बुक की ओर निकलेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पे ऊपर ग्लोसरी में कुछ दिखाया गया हुआ है, हम ये पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम एक्सरसाइज करेंगे। पैजामाज, पैजामाज का मतलब है loose fitting night clothes. Loose fitting मतलब ढीला ढूला, रात के सोने के लिए जो कपड़ा होता है ढीला बिल्कुल, पैजामा उसको कहते हैं। Pick their noses, remove mucus from the nose with a finger, अपने हाथों से ना, नाक को साफ करना, मतलब उसको पकड़ना उंगलियों के साथ, अपने नाक को पकड़ना, हटाना उसके से कोई गंदगी। Moms and dads, mothers and fathers, parents, moms and dads हो गए पेरेंट्स, अपने माँ और बाप, वालिद और वालिदा। पिंच, टू स्टील समथिंग, इस तरह scribble, to write a draw or draw something quickly or carelessly. तो उसके बाद hymn, a song of praise that the Christian sing to God, है ना। स्क्रिबल टू, हमने यहाँ तक तो इसका मीनिंग पढ़ा हुआ था। Scribble to write or draw something quickly or carelessly. इस तरह hymn, a song of praise that a Christian sing to God, दुआ होती है जो आप क्रिश्चियन अपने गॉड के लिए गाना गाते हैं, मतलब वो कहते हैं। Thinking about the poem, answer the question. सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है सवाल number one, Why does the poet want to know where the teachers go at four o'clock? तो पोएट ऐसा क्यों जानना चाहता है कि जो टीचर्स हैं वो चार बजे के बाद कहाँ जाते हैं? तो इसका जो हमारे पास आंसर है हम यहाँ पे लिखेंगे। तो हमने क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर है यहाँ पे लिखा, It is out of curiosity that the poet want to know where the teachers go at four o'clock.
तो इसी के साथ हमारा जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो, what are the things normal people do that the poet talks about. वो कौन सी चीज़ें हैं, वो क्या चीज़ें हैं जो नॉर्मल लोग करते हैं पोएट टॉक्स अबाउट, जिनके बारे में पोएट ने बात की है। तो हमारे पास यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर दो का answer, normal people live in the families, they wash their clothes in the evening, they wear pyjamas and relax, usually they watch TV. जो नॉर्मल लोग होते हैं वो फैमिली के अंदर रहते हैं, वो अपने कपड़ों को धोते हैं और इन दी इवनिंग और शाम के वक्त ये दे वेयर पजामाज, वो पजामाज पहनते हैं लूज फिटिंग एंड रिलैक्स और आराम करते हैं, यूजुअली ये दे वॉच टीवी, है ना। तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री जो है यहाँ पे दिखाया गया हुआ है, what does the imagine about, उन्होंने क्या इमेजिन किया, क्या तसव्वुर किया। ए बी सी डी। सबसे पहले वेयर टीचर्स लिव, जो टीचर्स जो हैं, जो उस्ताद जो हैं वो कहाँ पर रहते हैं, वेयर कहाँ पर रहते हैं। तो हम ऊपर सबसे पहले आ, ये रब करेंगे, हम यहां पर लिखेंगे आंसर, यहां पे लिखेंगे ए का। तो हमने लिखा he imagines that the teachers live in grand houses. उसने क्या इमेजिन किया, जो उस्ताद हैं वो रहते हैं कहाँ पे, ग्रैंड हाउसेज। तो उसके बाद हमारे पास अगला नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है B, what they do at home, वो घर में क्या करते हैं। तो हमारे पास बी का यहां पे आंसर है they watch TV at home. उसके बाद हमारे पास सी है, सी पार्ट में दिखाया गया हुआ है the people with whom they live, they live their parents, वो लोग किसके साथ रहते हैं। ये क्या इसमें फिर जवाब में आया हमारा आंसर जो है दे लिव their parents, वो अपने वालिदैन के साथ रहते हैं। फिर उसके बाद है हमारे पास D, their activities when they were kitchen, they were children in school, their activities when they were children in school, उनकी एक्टिविटीज जब वो स्कूल के अंदर थे, बच्चे थे जब, तो क्या है, they made mischiefs, they made meaningless marks on the desks.